Bihar के बाद अब उत्तर प्रदेश में भी इंडिया गठबंधन के घटक Rashtriya Lok Dal का NDA में शामिल होना लगभग तय हो गया है। हालांकि RLD प्रमुख Jayant Chaudhary ने इस पर खुलकर कोई ऐलान नहीं किया है, लेकिन उनके बयानों से तस्वीरें काफी हद तक साफ हो चुकी है। RLD ही नहीं, BJP की तरफ से भी ऐसे ही बयान सामने आ रहे हैं। उत्तर प्रदेश के Deputy CM Brajesh Pathak ने RLD के NDA में आने के सवाल पर कहा कि BJP परिवार में सभी का स्वागत है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के परिवार में सभी का स्वागत है और जो भारतीय जनता पार्टी की रीति नीतियों में हमारे विचारों से और प्रदेश और देश को आगे बढ़ाने के लिए काम कर रहे हैं, हम सबको हृदय से स्वागत करते हैं।
इससे पहले RLD प्रमुख Jayant Chaudhary के दादा Chaudhary Charan Singh को Bharat Ratna देने का ऐलान किया गया है, जिसके बाद Jayant Chaudhary काफी खुश नजर आए और उन्होंने पीएम मोदी की भी दिल खोलकर तारीफ की। वहीं Jayant Chaudhary ने Rajya Sabha में कहा, Chaudhary Charan Singh को Bharat Ratna से सम्मानित करने का फैसला बहुत बड़ा फैसला है। मैं 10 साल तक विपक्ष में रहा हूं, कुछ समय के लिए इस सदन के इस तरफ बैठा हूं।
दस साल मैं विपक्ष में रहा, कुछ ही देर इस सदन में मैं इस तरफ बैठा हूं, लेकिन मैंने देखा है कि दस साल में जो आज सरकार है, और मैं ये भी मानता हूं दस साल मैं विपक्ष में रहा हूं, कुछ ही देर इस सदन में मैं इस तरफ बैठा हूं, लेकिन मैंने देखा है कि दस साल में जो आज सरकार है इनकी कार्यशैली में भी Chaudhary Charan Singh के विचारों की झलक है।
मौजूदा सरकार की कार्यशैली में भी Chaudhary Charan Singh के विचारों की झलक दिखती है।
जब आदरणीय प्रधानमंत्री जी ग्रामीण क्षेत्र में शौच की दुर्व्यवस्थाओं पर प्रकाश डालते हैं, जब महिला सशक्तिकरण को अपना प्लेटफॉर्म भारत सरकार बनाती है और गांव-गांव में जागृति पैदा करती है, तो मुझे उसमें Chaudhary Charan Singh जी की बोली याद आती है।
वहीं Jayant Chaudhary ने जब सदन में बोलना शुरू किया तो विपक्ष के नेता और Congress अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने इस पर सवाल खड़े किए और कहा कि उन्हें किस नियम के तहत बोलने का अधिकार दिया गया है, जिस पर हंगामा शुरू हो गया और Rajya Sabha के सभापति जगदीप धनखड़ ने Mallikarjun Kharge को फटकार लगाई।
दस साल मैं विपक्ष में रहा हूं, कुछ ही देर इस सदन में मैं इस तरफ बैठा हूं, लेकिन।
I read rule books. Don't use this language, sir. Don't use this language. I don't want to create a belt. Don't use this language. No. I will not tolerate an insult to Chaudhary Charan Singh. I will not insult Chaudhary Charan Sir, sir, sit down. Sit down, sir. No, no. No, no, not on this. No, I will not. I will not accommodate on this. I will not accommodate on this. Chaudhary Charan Singh stands for impeccable public life, unimpeachable integrity, unflinching commitment to farmer.
दूरदर्शी सोच था उनका किसान और गांव के लिए। उनके विषय के ऊपर विवाद करना, प्रमोद जी आप किस, किस हालत में पॉइंट ऑफ ऑर्डर रेज कर रहे हैं?
Jayant Chaudhary के NDA में शामिल होने पर सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी प्रमुख ओपी राजभर ने कहा, समाजवादी पार्टी कहाँ सम्मान देती है।
समाजवादी पार्टी कहाँ सम्मान देती है? समाजवादी पार्टी से क्यों जयंत जी जा रहे हैं? समाजवादी पार्टी का बसपा से दो दो बार गठबंधन क्यों टूटा? Congress से गठबंधन टूटने की कगार पर दूसरी बार। निषाद पार्टी से गठबंधन क्यों टूटा? भारतीय समाज पार्टी से गठबंधन क्यों टूटा? अगर दूसरी तरफ इशारा कर रहे हैं तो चार गो उंगलियां अपने तरफ कह रही है कि अपने तरफ झांक के देखो कि आपने क्या किया है।
दरअसल Bharat Ratna देने के ऐलान पर जब Jayant Chaudhary से गठबंधन के बारे में सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा, किस मुंह से इनकार करूं जब कहने के लिए कुछ नहीं रह गया है। वहीं जयंत के इस बयान के बाद यूपी में भी इंडिया गठबंधन का टूटना तय हो गया है। सपा ने उन्हें सात सीटें दी थी, जिसमें से चार पर सपा के कैंडिडेट को लड़ने की बात कही जा रही थी, जिससे RLD कार्यकर्ता भी नाराज थे। सपा महासचिव शिवपाल यादव ने कहा, जो छोटे-छोटे दल BJP में, में गए वो कहीं के भी नहीं रहे।
छोटे छोटे दल भाजपा में गए, उनका हाल देख लीजिए, कहीं के नहीं रहे हैं।
जबकि माना जा रहा है कि BJP ने RLD को दो लोकसभा सीट और एक Rajya Sabha सीट देने की बात कही है। हालांकि दोनों दलों के बीच अभी गठबंधन का औपचारिक ऐलान होना बाकी है।